Hello, my dear young viewers and my scholars. You are most welcome in Naayab Thoughts In English. और आज हम करने जा रहे हैं क्लास नाइन्थ इंग्लिश मोमेंट्स, जो कि आपकी सप्लीमेंट्री बुक है, उसका first lesson the lost child. आपको बता दूँ कि एग्जामिनेशन में इसके टेक्सचुअल्स या एक्स्ट्रा शॉर्ट्स आते हैं और लॉन्ग आते हैं, इसमें से कॉम्प्रिहेंशंस नहीं आता। ओके, कॉम्प्रिहेंशन आता है आपको बी हाइव में से। नाउ <clears throat> बहुत ही इंटरेस्टिंग लेसन है, रिटर्न बाय मुल्कराज आनंद, और इसका जो थीम है बहुत ही प्यारा थीम है। और थीम क्या है? That the theme of the story is a strong bond between a child and his parents, कि पेरेंट्स के और बच्चे के बीच में एक जो प्यार भरा संबंध होता है ना, वो इसमें डिस्क्राइब किया हुआ है। और जब वो लोग फेयर में जाते हैं, मेले में जाते हैं, बच्चा अपने पेरेंट्स के साथ मेले में जाता है, the child in the story is tempted by the attractive things there. और बच्चा जो है वहाँ पर बहुत सारी जो चीज़ें मेले में मिल रही हैं, खाने पीने की, गुब्बारे हैं, कोई बहुत सारी चीज़ें हैं, उनको ना बच्चा लेना चाहता है और उनको ख़रीदना चाहता है। His parents do not buy him anything, और उसके पेरेंट्स ना उसे कुछ भी खरीद कर नहीं देते, बार बार बहाना बना देते हैं, ये चीज़ तुम्हारे काम की नहीं है, ये बेकार हो जाएगी। When he finds himself lost, और क्या होता है कि बच्चा जो है मेले में खो जाता है और एक अजनबी उसकी सहायता करता है, बच्चे को बड़ा कंसोल करता है वो, by offering to buy for him all that he had wanted earlier. और बच्चे को वो सभी चीज़ें खरीद कर देना चाहता है जो कि बच्चा पहले अपने माँ बाप से जिद कर रहा था लेने की, और वो स्ट्रेंजर उसे सब चीज़ें खरीद कर देता है। But at that moment the child is not interested in anything except trying to locate his parents. लेकिन बच्चा ना उस क्षण इतना चिल्ला चिल्ला के रोता है और बच्चे को किसी भी चीज़ में इंटरेस्ट नहीं है, सिर्फ उसका इंटरेस्ट क्या है कि उसके पेरेंट्स मिल जाए, उसके माँ बाप मिल जाए। बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है और बहुत ही सूदिंग, टचिंग, लवेबल स्टोरी है ये। Now I am going to start. A child goes to a fair with his parents. एक बच्चा मेले में जाता है अपने माँ बाप के साथ। He is happy and excited. वो बहुत खुश है, उत्तेजित है। And wants the sweet and toys. उसे मिठाइयाँ चाहिए, खिलौने चाहिए, डिस्प्लेड देयर, जो कि वहाँ पर रखे हुए हैं, मेले में दिखा दिखाई दे रहे हैं। But his parents don't buy them for him. लेकिन उसके पेरेंट्स उसके लिए खरीद कर उसे नहीं देते। Why then does he refuse when someone else offers them to him? और तब बच्चा उन चीज़ों को लेने से मना क्यों करता है जब कोई और उसे इन चीज़ों की ऑफर देता है, है ना? अजीब बात है ना। Now It was the festival of spring, ये बसंत का मौसम था। From the wintry shades of narrow lanes, और पतली पतली गलियों में सर्दियों की जो छाया पड़ रही है। And Alice emerged a gaily clad humanity, और चारों तरफ का जो वातावरण है gaily full of happiness clad humanity जो है वो पूरी, अ, अ, प्रकृति ने मनुष्यता के कपड़े पहने हुए हैं और बहुत ही खुश दिखाई दे रही हैं। पतली पतली गलियाँ जो हैं वो ऐसे हरी भरी लग रही हैं और बहुत ही खूबसूरत लग रही हैं। सम वॉक्ड, कुछ चलते हैं। सम रोड ऑन हॉर्सेस, कुछ घोड़े पर सवारी करते हैं। अदर्स सेट, कुछ बैठे हैं। Being carried in bamboo and bullock carts, और कुछ लोग जो हैं बांस और बुलॉक कार्ट्स बैलगाड़ी की, बैलगाड़ियों के अंदर जाते हैं। और कुछ जो है बैम्बू के अंदर, जैसे बैम्बू में एक सीट लगी हुई होती है, बांस होती हैं दो, उसमें सीट लगी हुई होती है, उसके ऊपर जा रहे हैं और कुछ लोग बैलगाड़ी पर जा रहे हैं। One little boy ran between his father's legs, एक छोटा सा लड़का अपने पिता के पैरों के बीच से निकल आ-, कर आता है। Brimming over with life and laughter, बच्चा भरा हुआ है, ब्रिमिंग इज फुल ऑफ, और बच्चा भरा हुआ है लाइफ, जिंदगी से और खुशी से। बहुत ही संजीदा लग रहा है वो बच्चा और खुश है वो बच्चा, देख सकते हैं आप पेरेंट्स कैसे बच्चे को लेकर के जा रहे हैं। और बच्चा कभी जाइंट व्हील की जिद करता है, कभी टॉयज़ की, कभी बलून की, कभी स्वीट्स की। Yes now very interesting. Yes come child come, called his parents. आओ बेटा आओ, उसके माँ बाप बुलाते हैं। एज ही लेग्ड बिहाइंड, जैसे ही लेग्ड मीनिंग कि वो पीछे छुट जाता है। Fascinated by the toys in the shops that lined the way, और वो आकर्षित हो जाता है उन दुकान में रखे उन खिलौनों में, खिलौनों से जो कि लाइन में रखे हुए हैं। He hurried towards his parents, और जैसे ही पेरेंट्स बुलाते हैं तो बच्चा जो है दौड़कर उनकी ओर चला जाता है। His feet obedient to their call, उसके पैर उनकी आज्ञा का पालन करते हैं, उनकी आवाज़ की आज्ञा का पालन करते हैं। His eyes still lingering on the receding toys, उसकी आंखें अभी भी चारों ओर मंडरा रही हैं उन चलते हुए खिलौनों पर, रिसीडिंग जो कि रखे हुए हैं, वो बढ़ता जा रहा है, आगे आगे देखता जा रहा है उन खिलौनों पर, उसकी लाइन, उसकी जो आंखें हैं अभी मंडरा रही हैं। As he came to where they had stopped to wait for him, और as he came to where और, uh, they had stopped to wait for him, और जहाँ पर भी वह रुक जा, जहाँ पर उसके पेरेंट्स रुक जाते हैं और वह आ जाता है जहाँ पर भी उसके पेरेंट्स रुक कर उसका इंतज़ार कर रहे होते हैं। He could not suppress the desire of his heart, वह अपने मन की इच्छाओं को दबा नहीं पाता। Even though he well knew the old cold stare of refusal in their eyes, हालांकि बच्चा जानता है वही पुरानी और ठंडी <clears throat> स्टेयर ऑफ रिफ्यूज़ल का मतलब आँखें दिखाकर मना करने, आँखों आँखों से बच्चा समझ जाता है कि उसके पेरेंट्स उसको मना कर रहे हैं और रिफ्यूज़ल रिफ्यूज़ल का मतलब मना ही कर रहे हैं कि किसी चीज़ को नहीं खरीदना। I want that toy मुझे वह खिलौना चाहिए। ही प्लीडेड वह रिक्वेस्ट करता है। His father looked at him red eyed उसके पिता लाल आँखें करके उसे देखते हैं। लाल आँखें करने का meaning that father was angry in his familiar tyrant's way और अपने परिचित परेशान करने वाले, दुख देने वाले टायरेंट का मतलब अत्याचारी तरीके से मना करते हैं। His mother melted by the free spirit of the day और उसकी जो मदर है, उनका, उनकी आत्मा और मन पिघल जाता है उस दिन की वजह से। Was tender and giving him her finger उसकी मदर जो है, क्योंकि बहुत ही अच्छा मौसम है, मन उनका बहुत अच्छा है मदर का तो बहुत ही प्यारे तरीके से उसको जो है अपनी उंगली पकड़ाती हैं कि नहीं, आओ कुछ नहीं लेना। Said look child what is before you देखो देखो बेटा, तुम्हारे आगे क्या है? It was a flowering mustard field यह फूलों से फूलों से मस्टर्ड के फूलों से भरे हुए मैदान है। सरसों के फूलों से भरे हुए पीले पीले फूलों से भरे मैदान हैं। पेल लाइक मेल्टिंग गोल्ड्स उतने पीले लग रहे हैं जैसे पिघलता सोना। As it swept across miles मीलों तक फैले हैं and miles of even land और बिल्कुल सामान्य सतह पर लैंड के ऊपर, एक स्मूथ लैंड के ऊपर मीलों मीलों तक ये फूल सरसों के फैले हुए हैं। A group of dragonflies were bustling about on other gaudy purple wings और ड्रैगन फ्लाइज जो है ड्रैगन फ्लाइज कौन से होते हैं? जो कि ड्रैगन जैसे जिसे आप ये कहते हैं टिड्डी जो होती हैं, टिड्डियाँ जो होती हैं, उनका जो समूह है, वो इधर उधर मंडराती दिख रही हैं on their gaudy purple wings अपने बैंगनी रंग के चमकीले परों के साथ वे दिख रही हैं। Intercepting the flight of a lone black bee और एक ड्रैगन फ्लाई जो है इंटरसेप्ट का मीनिंग होता है लोन ब्लैक बी काले रंग की एक जो मक्खी है और या फिर बटरफ्लाई या या फिर तितली है, उनकी उड़ान के बीच में से उड़ती है in search of sweetness from the flowers और वह किसकी तलाश कर रही हैं? मिठास की तलाश कर रही हैं मधुरता की तलाश कर रही हैं फूलों में से पराग को चूसने के लिए। जो ड्रैगन फ्लाइज है काली मक्खियाँ हैं या फिर बटरफ्लाई है, ये सब के सब फूलों का रस चूसने के लिए बेताब हैं। The child followed them in the air with his gaze और बच्चा जो है अपने माता पिता को आपका पीछा करता है विद his gauge उनके, उन्हें घूरता हुआ, लगातार देखता हुआ till one of them would still its wings और बच्चा जो है उनको देखता रहता है मधुमक्खियों को बटरफ्लाई को, कि जैसे ही किसी एक के पर शांत होंगे एंड रेस्ट और वो फूलों के ऊपर आराम करेंगी and he would try to catch it और बच्चा उन्हें पकड़ने की कोशिश करेगा। But it would go fluttering लेकिन ये जो बटरफ्लाई हैं या बाकी की तितलियाँ या मक्खियाँ हैं, ये सब के सब फ्लटरिंग का मीनिंग पंख फड़फड़ाती हुई चली जाती हैं। फ्लैपिंग पंख को फड़फड़ाते हुए अप इनटू द एयर, हवा में। When he had almost caught it in his hands, और जब बच्चा उन्हें लगभग पकड़ ही लेता है बटरफ्लाइज को, तब तक वे अपने पंख को फ्लैप करते हुए, आगे पीछे करते हुए, पंखों को फड़फड़ाते हुए उड़ जाती हैं। Then his mother gave a cautionary call, तब उसकी मदर सावधान करने वाली आवाज़ लगाती है, come child come, come on to the footpath, बच्चे आओ बेटा आओ, फुटपाथ पर आओ। He ran towards his parents gaily, बच्चा बड़ी खुश होकर के अपने पेरेंट्स के पास दौड़ जाता है। And walked abreast of them for a while, और कुछ क्षण के लिए उनके आगे दौड़ पड़ता है। अब्रेस्ट का मीनिंग होता है उनके आगे चला जाता है। Now being however soon left behind, हालाँकि थोड़ी ही देर में फिर उनसे पीछे हो जाता है। Attracted by the little insects and worms, और वह uh, आकर्षित हो जाता है छोटे छोटे जीव और छोटे छोटे कीड़े अलोंग द फुटपाथ, जो कि फुटपाथ पर रेंग रहे होती हैं। That were teeming out from their hiding places to enjoy the sunshine, और ये जितने भी कीड़े या इंसेक्ट्स होते हैं ये सूर्य की रोशनी का मजा लेने के लिए अपने छुपे हुए स्थानों से बाहर निकल कर आ जाते हैं। Now come child come, his parents called from the shade of a grove, और पेड़ों के झुंड के बीच से, उनकी छाया के बीच से पेरेंट्स बुलाते हैं, आओ बेटा आओ। Where they had seated themselves on the edge of a well, और वह कुएँ के एक किनारे के ऊपर बैठे हुए हैं और वृक्षों की छाया के नीचे बैठे हैं और वह बच्चे को बुलाते हैं। He ran towards them, बच्चा उनकी ओर दौड़ पड़ता है। A shower of young flowers fell upon the child, और छोटे छोटे युवा फूलों की, खूबसूरत फूलों की बरसात बच्चे के ऊपर हो जाती है। As he entered the grove, जैसे ही पेड़ों के झुंड के बीच में जाता है। ग्रूव क्या होते हैं? ग्रूव होता है, बहुत सारे पेड़ हैं और वह सिर जोड़ करके पेड़ जो है उनका जो टॉप होता है जुड़ा हुआ होता है और वो झुंड जो होता है, समूह होता है, उसमें एक शेड होती है, उसे ग्रूव कहते हैं। Now and forgetting his parents, और जैसे ही बच्चे के ऊपर फूलों की बारिश होती है बच्चा पेरेंट्स को भूल जाता है। He began to gather the raining petals in his hands, और वह हाथों में गिरती हुई बरसात की तरह गिरती हुई पत्तियों को, फूलों की पत्तियों को इकट्ठा करने लगता है। बट लो, लेकिन देखो, he heard the cooing of doves, और वह फाख्ता की आवाज़ को सुनता है। And ran towards his parents shouting, और अपने पेरेंट्स की ओर दौड़ पड़ता है चिल्लाता हुआ, द डव द डव, फाख्ता फाख्ता। एक सफ़ेद रंग का पक्षी होता है dove. The raining petals dropped from his forgotten hands, और उसके लापरवाही वाले हाथ जो है भूले, हाँ, भूल जाता है, और जो पत्तियाँ उसने पकड़ी हुई होती हैं बारिश की तरह जो उसके हाथों में गिरी हुई होती हैं पत्तियाँ, उनको वो गिर जाती हैं। Come child come, they talk call to the child, आओ बेटा आओ, वे बच्चे को बुलाते हैं। Who had now gone running in wild capers round the banyan tree. Capers क्या होते हैं? बेनियन ट्री क्या होता है? वटवृक्ष होता है जिसकी लंबी लंबी जटाएँ जो हैं कर्ल होकर के नीचे आती हैं, उन्हें केपर्स कहते हैं।
वाइल्ड केपर्स जो है वो लगा, जो नीचे की तरफ आ रही हैं, वो बच्चा जो है उनमें खो जाता है। And gathering him up they look took the narrow winding footpath, और फिर उन्हें इकट्ठा करते हुए they took the narrow winding footpath, और फिर विंडिंग फुटपाथ के ऊपर नैरो जो कि संकरी सी फुटपाथ है, छोटी सी फुटपाथ है, उस पर आ जाता है। Which led to the fair through the mustard fields, और ये जो रास्ता है ये सरसों के खेतों की तरफ मेले से जाता है। Now as they near the village the child could see many other footpath, और जैसे ही वह गांव के नज़दीक पहुंचते हैं बच्चे को बहुत सारी फुटपाथ दिखाई देती हैं, फुल ऑफ थ्रॉन्ग्स, चौराहों से भरी हुई, converging to the whirlpool of the fair, और जा रही हैं वो वर्लपूल का मतलब घुमा, चक्र, चक्र के अंदर, मेले के चक्र के अंदर जा रही हैं। ये सब के सब फुटपाथ जो हैं और ये जितने भी रास्ते हैं भीड़ भरे रास्ते, सब के सब जा रहे हैं मेले की ओर। And felt at once repelled and fascinated by the confusion of the world he was entering, और बच्चा जो है वो रिपल हो जाता है, उसका ध्यान भटक जाता है, आकर्षित हो जाता है उस संसार के अंदर जिसके अंदर वो जो है वो एंटर करने जा रहा है। कौन सा संसार है वो? मेले का संसार है। गोल गोल गोलाकार में बना हुआ है वर्लपूल की तरह, जैसे पानी का भंवर होता है, और बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूजन है, शोर शराबा है, लोग हैं वहाँ पर। Now a sweet meat seller hawked, मिठाई बेचने वाला आवाज़ लगाता है, gulab jamun, rasgulla, barfi, jalebi at the corner of the entrance, और जहाँ पर मेले का प्रवेश द्वार है वहीं उसके कोने पर एक स्वीट मीट सेलर आवाज़ लगाता है। And a crowd pressed round his counter, और भीड़ जो है उसके काउंटर पर चली जाती है। At the foot of an architecture of many coloured sweets, और उसकी मिठाइयों के जो डिज़ाइन है, रंगीन मिठाइयों के जो डिज़ाइन है वो बहुत ही काबिल तारीफ़ हैं और तारीफ़ करने योग्य हैं, बहुत ही खूबसूरत मिठाइयाँ हैं। Decorated with leaves of silver and gold, और वह सजी हुई हैं चांदी और सोने के वर्क से। The child stared open eyed, बच्चा घूरता है खुली आंखों से। And his mouth watered for the barfi, barfi के लिए उसके मुंह में पानी आ जाता है। That was his favourite sweet, यही तो उसकी पसंदीदा मिठाई है। I want that barfi, मुझे वो बर्फ़ी चाहिए। ही स्लोली मरमर्ड, वह धीमे धीमे बड़बड़ाता है। बट ही हाफ न्यू, लेकिन आधे तरीके उससे वह जानता है। As he begged that his plea would not be heeded, कि उसकी जो भी अपील है, जो उसकी रिक्वेस्ट है, उस पर कोई ध्यान नहीं दिया जाएगा। Because his parents would say he was greedy, क्योंकि उसके पेरेंट्स कहेंगे कि बच्चा तो बड़ा लालची है। So without waiting for an answer he moved on, और बिना अपने पेरेंट्स के बात का, अपनी जो उसने बात थी बर्फ़ी उसे चाहिए थी, इसका इंतज़ार किए बिना कि पेरेंट्स क्या कहेंगे क्या नहीं कहेंगे, बच्चा आगे चला गया।
फ्लावर सेलर हॉक्ड, फूल बेचने वाले ने आवाज़ लगाई। अ गारलैंड ऑफ गुलमोहर, गुलमोहर की माला। अ गारलैंड ऑफ गुलमोहर, गुलमोहर की माला। गुलमोहर एक फूल होता है। The child seemed irresistibly drawn, और बच्चा अपने आप को रोक नहीं पाता और वह जो है उस ओर चला जाता है बास्केट की तरफ, फूलों की बास्केट की तरफ। He went towards a basket where the flowers lay heaped, और बच्चा उस टोकरी की ओर चला जाता है, फूलों की टोकरी की ओर, जहाँ पर फूल जो है ढेर लगे हैं। एंड हाफ मरमर्ड, और धीमे से बुड़बुड़ाता है, I want that garland, मुझे वो माला चाहिए। But he well knew his parents would refuse to buy him, लेकिन वह अच्छी तरह जानता है कि उसके पेरेंट्स उसे ये खरीदने से इनकार कर देंगे। Those flowers, वो फूल, because they would say that they were cheap, क्योंकि वे कहेंगे कि फूल तो बहुत ही ज़्यादा मामूली हैं, बहुत ज़्यादा सस्ते हैं। So without waiting for an answer he moved on, बच्चा बिना जवाब का इंतज़ार किए बिना आगे चला जाता है। A man stood holding a pole with yellow, red, green and purple balloons. एक आदमी एक पोल डंडा लेकर खड़ा है जिसके ऊपर पीले, लाल, हरे, बैंगनी रंग के गुब्बारे लगे हैं। फ्लाइंग फ्रॉम इट, वहाँ से ऊपर की ओर उड़ रहे हैं। The child was simply carried away by the rainbow glory of their silken colours. बच्चा जो है सतरंगी गुब्बारों की शान को देख करके, उनके सिल्कन कलर्स को देखकर, उनकी नज़र ना ठहरने वाले रंगों को देख करके बच्चा उस ओर चला जाता है। And he was filled with an overwhelming desire to possess, और बच्चे पॉजेस देम ऑल, बच्चे के अंदर ना कंट्रोल होने वाली एक इच्छा है कि वह उन सभी गुब्बारों को लेना चाहता है। But he well knew his parents would never buy him, लेकिन वह अच्छी तरह जानता है कि उसके पेरेंट्स उसे खरीद कर नहीं देंगे। Because they would say he was too old to play with such toys, क्योंकि वे कहेंगे कि वह अब बहुत बड़ा हो गया है, ऐसे खिलौनों से उसे नहीं खेलना चाहिए। So he walked on farther, बच्चा और आगे दौड़ जाता है। A snake charmer stood playing a flute to a snake. एक सपेरा बीन बजा रहा होता है सांप की ओर देखकर, which coiled itself in a basket, और सांप जो है कुंडली मारकर बास्केट में, टोकरी में बैठा है। Its head raised in a graceful bend like the neck of a swan, और वह अपना सिर उठाता है बड़ी शान से, जैसे कि एक हंस अपनी गर्दन उठा करके चलता है। While the music stole into its invisible ears, और म्यूजिक वह संगीत सुनता है सांप अपने अदृश्य कानों के जरिए, like the gentle rippling of a invisible waterfall, और वह उसी तरह लहराता है जैसे कि अदृश्य पानी का झरना। उसके अंदर रिपलिंग का मीनिंग धीमे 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 लहरें उठती हैं, सांप बिल्कुल वैसे ही लहराता है। The child went towards the snake charmer, बच्चा सपेरे के पास जाता है। But knowing his parents had forbidden him to hear such coarse music, लेकिन वह जानता है कि उसके माता पिता उसे ऐसा बुरा संगीत सुनने नहीं देंगे। As the snake charmer played, जैसा कि सपेरा बजाता है। ही प्रोसीडेड फार्दर, वह और आगे चला जाता है। There was a roundabout in full swing, और वहाँ पर राउंड अबाउट झूला पूरे गति से चल रहा है। मेन वीमेन एंड चिल्ड्रन, आदमी, औरतें और बच्चे carried away in a whirling motion और आदमी, औरत और बच्चे गोल गोल गति से घूम रहे हैं, श्राइक चिल्ला रहे हैं and cried and with dizzy laughter और डिजी का मतलब क्या होता है कि उन्हें चक्कर भी आ रहा है, सिर भी घूम रहा है, फिर भी हंस रहे हैं। The child watched them intently बच्चा बड़े इरादे से उन्हें देखता है and then he made a bold request और तब वह बहुत बोल्ड रिक्वेस्ट करता है, अपने पेरेंट्स से बोलकर रिक्वेस्ट करता है I want to go on the round about please father mother माँ, पिताजी, मुझे इस राउंड अबाउट झूले पर झूलना है। There was no reply लेकिन कोई जवाब नहीं आता। He turned to look at his parents वह मुड़ता है अपने पेरेंट्स को देखने के लिए। They were not there वे वहाँ नहीं थे। अहेड ऑफ हिम उसके सामने भी नहीं थे। He turned to look on either side वह दोनों ओर देखता है मुड़कर। They were not there वे वहाँ नहीं थे। He looked behind वह पीछे देखता है। There was no sign of them लेकिन उसके माता पिता का कोई चिन्ह दिखाई नहीं देता। A full deep cry rose within his dry throat और एक बहुत तेज तीखी रोने की आवाज़ उठती है उसके सूखे गले से। And with a sudden jerk of his body अपने शरीर को एक झटका देकर he ran from where he stood वह जहाँ खड़ा था वहाँ से दौड़ पड़ता है क्राइंग इन रियल फियर रोता है सच्चे डर के साथ मदर फादर और चिल्लाता है माँ पिताजी। Tears rolled down from his eyes आँसू उसकी आँखों से बह निकलते हैं हॉट एंड फियरस आँसू गर्म हैं और थोड़े भयानक भी हैं। His flushed face was convulsed with fear और उसका आंसुओं से चमकता चेहरा डर से भरा दिखाई देता है। पैनिक स्ट्रिकन भयभीत होकर he ran to one side side first भयभीत होकर पहले वह एक और दौड़ता है देन टू द अदर फिर दूसरी ओर hither and thither in all direction इधर और इधर उधर hither and thither meaning here and there सभी दिशाओं में वो दौड़ता है अपने पेरेंट्स को देखने के लिए knowing not where to go वह नहीं जानता कि कहाँ जाए। मदर फादर ही वेल्ड वह रोता है और बुलाता है अपने माँ बाप को। His yellow turban came untied उसकी पीली पगड़ी खुल जाती है and his clothes became muddy उसके कपड़ों में मिट्टी लग जाती है। Having run to and fro in a rage of running for a while और वह इधर उधर दौड़ता है, दौड़ने की दौड़ने की घबराहट में ही स्टूड डिफीटेड लेकिन वह हार कर खड़ा हो जाता है। His cry suppressed into sobs उसकी जो चीखने चिल्लाने रोने की आवाज़ें हैं वह थोड़ी दब जाती हैं और वह सुबकता है। At little distances on the green grass he could see और थोड़ी दूरी पर हरी घास के ऊपर वह देख सकता है थ्रू हिज फिल्मी आईज आंसुओं से भरी आँखों से मेन एंड वीमेन टॉकिंग आदमी औरतें बात कर रहे हैं। He tried to look intently among the patches of the bright yellow clothes और वो कपड़ों के ब्राइट येलो चमकीले पीले रंग के कपड़ों के बीचों बीच से बच्चा देखने की कोशिश करता है but there was no sign of his father and mother among these people लेकिन इन लोगों के बीच में उसके माता पिता का कोई चिन्ह नहीं।
Who seemed to laugh and talk just for the sake of laughing and talking. और ऐसा लगता है हंसने और बोलने के लिए ही वह हंस रहे हैं और बोल रहे हैं। बच्चा उनके बीच से अपने पेरेंट्स को देखने की कोशिश करता है। He ran quickly again, वह दोबारा दौड़ पड़ता है। This time to a shrine to which people seem to be crowding. और इस बार मंदिर के पास से लोग जो है दिखाई देते हैं भीड़ के रूप में। Every little inch of space here was congested with men. और ये जो एरिया है मंदिर वाला, हर एक इंच जो है वो भरा हुआ है आदमियों से। But he ran through people's legs, लेकिन वो लोगों के बीच, पैरों के बीच से निकलता है। His little sob lingering, धीमे धीमे उसकी वह जो सुबकता है और मदर फादर बोलता चला जाता है। Near the entrance of the temple, temple मंदिर के बिल्कुल एंट्रेंस प्रवेश द्वार पर, however the crowd became very thick, बहुत ज़रूरत से ज़्यादा भीड़ थी। मैन जॉस्टल ईच अदर, और आदमी एक दूसरे को धक्का मुक्की कर रहे थे। हैवी मैन, भारी आदमी, विद फ्लैशिंग मर्डरस आईज, और चमकती हुई कत्ल कर देने वाली आँखें, गुस्से वाली आँखें, एंड हैफ्टी शोल्डर्स, मोटे मोटे कंधों वाले आदमी वहाँ पर थे। The poor child struggled to thrust a way between their feet, और बेचारा छोटा सा बच्चा संघर्ष करता है और उनके पैरों के बीच में से निकलने की कोशिश करता है। But knocked to and fro by their brutal movements, लेकिन उनकी बुरी तरह से मूवमेंट की वजह से बच्चा, बच्चे को इधर उधर धक्का लगकर बच्चा इधर उधर चला जाता है। ही कॉट नाउ, बच्चा इधर उधर चला जाता है। And he might have been trampled under foot, बच्चा जो है कुचल जाता है उनके पैरों के नीचे। Had he not shrieked at the highest pitch of his voice, और बच्चा जो है वो चिल्ला भी नहीं पाता अब तेज़ आवाज़ में father and mother. A man in the surging crowd heard his cry, और इस उमड़ती हुई भीड़ के अंदर एक आदमी बच्चे की रोने की आवाज़ सुनता है। एंड स्टूपिंग, और झुकता है, विद ग्रेट डिफिकल्टी, बड़ी मुश्किल से झुकता है भीड़ के बीच में से, lifted him up in his in his arms, और बच्चे को अपने हाथों में उठा लेता है। How did you get here child, तुम यहाँ पर कैसे आ गए बच्चे? Whose baby are you, the man asked as he steered clear of the mass. जैसे ही वह भीड़ को आ, साफ करता है, इधर उधर करता है, और तब वह उससे पूछता है तुम किसके बेटे हो? The child wept more bitterly than ever, बच्चा पहले से ज़्यादा रोने लगता है। नाउ एंड ओनली क्राइड, और अब सिर्फ और सिर्फ रो रहा है। I want my mother, I want my father, मुझे चाहिए मेरी माँ और मेरे पिताजी। The man tried to soothe him by talking, by taking him to the roundabout. आदमी उसको धैर्य बनाने की कोशिश करता है, प्यार करता है और उसको राउंड अबाउट झूले की ओर ले जाता है। Will you have a ride on the horse, क्या तुम घोड़े की सवारी करोगे? He gently asked as he approached the ring, और जैसे ही वह रिंग के पास पहुँचता है बड़े प्यार से पूछता है कि तुम घोड़े की सवारी करोगे? The child's throat tore into a thousand shrill sobs, बच्चे के गले से अरबों खरबों चीखने, रोने की, सुबकने की आवाज़ें आती हैं। एंड ही ओनली शाउटेड, वो सिर्फ चिल्लाता है, I want my mother, मुझे चाहिए मेरी माँ, मुझे चाहिए मेरे पिताजी। देखिए देखिए यहाँ पर एक आदमी बड़ी भीड़ के बीच में से बच्चे को उठा लेता है और बच्चा बुरी तरह से रो रहा है, उसकी पगड़ी खुल जाती है। The man headed towards the place where the snake charmer still played on the flute, और आदमी जो है उसे लेकर जाता है उस जगह पर जहाँ पर सपेरा बीन बजा रहा होता है और, अ, टू द स्वेइंग कोबरा, लहराते हुए कोबरा के आगे बीन बजा रहा है। Listen to that nice music child, he pleaded. वह आदमी रिक्वेस्ट करता है, बच्चे ये अच्छा सा म्यूजिक सुनो, संगीत सुनो। But the child shut his ears, बच्चा अपने कान बंद कर लेता है विद his fingers, अपनी उंगलियों से, and shouted his double pitch strain, और दोहरी आवाज़ में, डबल आवाज़ में रोने लगता है, I want my mother, I want my father, मुझे मेरे माँ और मुझे मेरी बाप, मेरे फादर चाहिए। The man took him near the balloons, आदमी उन्हें गुब्बारों के पास ले जाता है, thinking the bright colours of the balloons would distract the child's attention and quieten him, कि शायद रंगीन गुब्बारे जो हैं, इनके चमकीले जो कलर हैं, बच्चे का ध्यान थोड़ा सा भटका दें और बच्चे को चुप कर दें। Would you like a rainbow coloured balloon, क्या तुम्हें सतरंगी ये इंद्रधनुष जैसे गुब्बारे चाहिए? ही परसुएसिवली आस्क, बड़े ही uh, इच्छा से वह, बड़े ही लगाव से वह पूछता है। The child turn his eyes from the flying balloons, और बच्चा अपनी आँखें फेर लेता है उड़ते हुए गुब्बारों से, एंड जस्ट सॉब्ड, और सुबकता है और क्या कहता है, सिर्फ मुझे अपनी माँ चाहिए और अपने फादर चाहिए। The man is still trying to, trying to make the child happy, आदमी अभी भी कोशिश कर रहा है कि बच्चे को खुश कर सके। Bore him to the gate, और उसको gate, uh, where the flower seller sat, उसको वहाँ पर ले जाता है जहाँ पर फूल बेचने वाला बैठा है। लुक, देखो, can you smell those nice flowers child, क्या तुम सूंघ सकते हो इनकी मीठी मीठी खुशबू फूलों की? Would you like a garland to put round your neck, क्या तुम्हें फूलों की माला चाहिए अपने गले में पहनने के लिए? The child turned his nose away from the basket, बच्चा अपनी नाक घुमा लेता है, अ, फूलों की टोकरी से, एंड रिट्रेटेड हिज सॉब्स, और वापस रोने लग जाता है। I want my mother, I want my father, मुझे अपने पिताजी चाहिए, अपनी माँ चाहिए। Thinking to humour his disconsolate charge by a gift of sweets, और शायद हँसते हुए ये सोचते हुए आदमी कि शायद बच्चे को मिठाइयों का उपहार चाहिए। The man took him to the counter of the sweet shop, और वह उसको मिठाइयों के काउंटर पर ले जाता है। What sweets would you like child, he asked, उसने पूछा बच्चे तुम्हें कौन सी मिठाई चाहिए? The child turned his face from the sweet shop, बच्चा अपना मुँह घुमा लेता है मिठाई के दुकानों से, एंड ओनली सॉब्ड, और सिर्फ रोता है और कहता है मुझे अपने मुझे अपनी मदर चाहिए और अपने फादर चाहिए। रिटन बाय मुल्क राज आनंद। बच्चे की साइकोलॉजी, बच्चे की मेंटालिटी बहुत ही बढ़िया तरीके से मुल्क राज आनंद ने इसको डिस्प्ले किया है इस चैप्टर के अंदर कि बच्चा जो अपने पेरेंट्स से जिद करता है सब कुछ लेने की, अब उसे कोई और दिलवा रहा है तो बच्चा लेने के लिए मना कर देता है। ओके, now next video तक के लिए good luck and good bye.